असलाम अलेकूम आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं बथुए के रायती गिरासपी जो कि बहुत ही टेस्टी और सिंपल तरीके से बनता है ता बिलकुल असान सा और बड़ा चटपटा सा और बहुत लजीज लगने वाला ये रायता बनता है और काफी हेल्दी भी र ये एक चोटी चमच के करीब सरसोगा में मॉस्टर अट और मॉस्टर यूस करिएगा इस सिफ बढ़ियां किसी और तेल में सुआद नहीं आता तो एक कोटी लस्टन की बारी चॉप करके सबसे पहले उसको क्राय कर दा है फिर मैंने ये बंच बतुआ था बतुए के सिफ प टर इसको करेंगे तो थो आधा राधा थोड़ा थोड़ा पऐस डाल कि हमने इसको ग्राइं करना है आग इसके अंतर में दो स्टमच के तरीब दही शामिल करूँगी जिससे की ठंदा हो जाए और अच्छा से स्मूदली ग्राइं हो जायो थोड़ा से दर दर न ही पीस इस तरीके से, यह देखिए, बिल्कुल परफेट हैं, इसी तरीके से हमने यह पीजना है, बत्वे का रायता, अब मैं एक बाउल में ट्रांसफर कर लूँए इसको, इस तरीके बाउल, अब हम सेम बाउल में, सेम जार में थोड़ी से दही और शामिल करके, मैं इसको ग्राइ कर लूँगी, एक चम्मत नमम डालके, इससे इसका टेस्ट बहुत ही मज़दार हो जाता है, लेसन और मेच के साथ, तो इसको भी मैं इसी बाउल में ट्रांसफर कर लूँगी, इसको जरूर शामिल करीगा, लाजमन बहुत ही चेस्टे लगता है, इससे रायता, तो अब इ होती है, तो बाहर मिल जाती है, मार्कीट में असानी से अविलेबल होती है, आप इसको इसको जरूर शामिल करिए, बहुत ही अच्छा लगता है, और पकोड़े से तो और ही मज़ा आता है, तो इसको अच्छा से मिक्स करके, इसे में रगदूंगी कवर करके, जब तर तो इसको जाता है, तो सेंपैन में मैंने एक जमज के करेंगी चरसपा ओल डाला, अदा चमज जीरा क्रेकल होने रख दिया और एक विंच मैंने हेंग शामि करी अब इन लोनों को अच्छा से मिक्स होन देंगे, तो इसको अफ करके, मैं इसके अपर साबूत नान वेच तो फ्लेम को ओफ करके बाद में शामिया ने तो यह काली सी हो जाए तो इसके जो चर्म सोते है न दिखने चाहिए बहुत ही मज़दार लगता ही रायता, इस तरीके से देखी बड़े बहुत बहुत ही बहुत ही तयार हो गया है, बहुत मज़दार सा आप इसे गर्म गर्म आलू के पराथे, गोबी के पराथी या फिर मोली के पराथी जिसके साथ दिखाना चाहिए बहुत ही टेस्टी लगता है, तो इस विंटर सीजन में आप इस रेसिपी को ज़रूर प्राई करिएगा, प्राई करें तो अपना फीडबेक ज़रू जिएगा, रेसिपी पसंद अपनी फैमिली का ख्याल रखें और दूआ में मुझे भी याद रखें, आल्ला हाफिज